नमस्कार दोस्तों आज की वीडियो मैंने इसलिए बनाई है ताकि मैं आपको बता सकूं कि मैंने योगा को ही क्यों चुना मुझे भी थाइराइड हो गया था थाइराइड की दवाईयां खाती थी पर मुझे गोलियां खाना बिल्कुल पसंद नहीं है लेकिन डॉक्टर ने आपको मॉर्निंग में एक गोली रोज खानी पड़ेगी और आपको टहलना भी पड़ेगा तो मैं डेली टहलने जाती थी अचानक देखा महां पर भारतियोग संस्तान के सिक्षक थे वो पार्क में योगा सिखा रहे थे निसुल्क सिक्षा दी जाती है पार्कों में भारत की कक्षन में रोज प्रति दिन आई है तो मैं डेली जाती थी उन्होंने मुझे हुष्ट रासन, नेक रोटेशन, उज्जेई प्राणायाम और भी काफी सारे आसनों के बारे में बताया जिससे मैं अपनी थायरेट ठीक कर सकती हूं तो मैं उसका अभ्यास प्रति दिन करत दिया और आसनों का अभ्यास करती रही आज मैं पिछले करीब डेड़ दो साल हो गये हैं मैं थायरेट की एक भी गोली नहीं खाती हूं मेरा थायरेट बिल्कुल ठीक है नॉर्मल है खर्च है मैंने पर लेकिन टेस्ट करवाती रहती हूं और मैंने योग अभ्यास भी नही करती हूं चाहिए वो कख्षा में हो तो भी बाद में भी करती हूं ताकि उसमें कुछ देर तक रुप हूं अगर हम योगा भ्यास अपनाते हैं तो बॉडी के पर्टिकुलर एरिया पर प्रभाव आता है जैसे कि थायरेट के लिए करना है तो गर्दन के मांस फेशनों पर खिचाव आए वो आसन हमें बताए जाते हैं जिससे आप कुछ देर तक रुक कर कीजिए उसके बाद आप की जो थायरेट ग्लैंड से वो प्रभावित होने लगेगी और थायरेट आपकी अपने आप ठीक हो जाएगी धीरे धीरे आप दवाईयां भी खाईये और योग अ मैंने बहुत जल्दी अपना थायरेट के और कर लिया था मैं धन्यवाद करती हूं भारती योग संस्थान का जहां मैं जूड़ी और मैं अपनी थायरेट को ठीक कर पाई आज मैं बिलकुल भी गोली नहीं खाती हूं एक भी गोली नहीं खाती हूं थायरेट की या किसी भी विमारी की और मैं चाहती हूँ जिसे भी थाइराइड है वो योगा को जरूर अपनाएं लॉकडाउन चल रहा है घर में हैं योग अभ्यास करें और स्वस्त रहें मस्त रहें इसलिए मैंने यह वीडियो वनाई है ताकि मैं अपना अनुभव आप सब के साथ शेयर कर सकूँ ताकि नुमिस प्रोचिंग ताकि जो जो ये शेयर को जोनुड़ जो जो सक्के बाइब है झाल जो ये झाल जो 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 आझाव रहा है उजा उसाएब कर दो जाने जुम सेशव जो आता है तो ये जूज है तएिसे यूड़ जो